Good evening. आज निफ्टी पॉजिटिव बंद हो गया। गुड न्यूज़, फाइनली सत्रह नौ सौ के ऊपर में निफ्टी स्पॉट बंद हुआ है। सत्रह नौ सौ क्यों रिलेवेंट था? अगर आपको याद होगा, मैं काफ़ी दिन से बोल रहा हूँ कि वो सत्रह सात सौ पचास और ऊपर में सत्रह आठ सौ पचास, सत्रह नौ सौ का एक लेवल है, इसके ऊपर में मार्केट बंद करेगा तो डेफिनेटली मार्केट के लिए पॉजिटिव होगा। तो फाइनली मार्केट इसके ऊपर बंद किया है। जो इन दिनों का हाई था मार्केट का, नौ फरवरी को जो हाई बना था वो था सत्रह नौ सौ सत्रह का, और मार्केट आज क्लोज हुआ उसके ऊपर में सत्रह नौ सौ तीस, which is a very good news. In fact budget वाले दिन का मैं आपको हाई लो बताता हूँ। तो बजट था एक वन फरवरी को, उसका हाई था सेवनटीन नाइन सेवेंटी टू और लो था सेवनटीन थ्री फिफ्टी थ्री, तो सेवनटीन नाइन सेवेंटी टू। सो मोटा मोटी इट्स अ पॉजिटिव थिंग कि निफ्टी सत्रह नौ सौ के ऊपर बंद हुआ है, बट डेफिनेटली विड एक्सपेक्ट कि निफ्टी जो है वो अठारह हज़ार के ऊपर कन्विंसिंग बंद हो, तब हम लोग और एग्रेसिवली इसके अंदर में पोजीशन बिल्ड कर सकते हैं। But I think market is definitely okay to build position. और कुछ इंटरेस्टिंग स्टॉक्स है जिन्होंने निफ्टी को हेल्प किया इस पोजीशन पे रहने के लिए। आज यूपीएल जो कि एग्रो केमिकल स्टॉक है वो तेज था करीबन चार परसेंट। ITC जो कि सबका फेवरेट स्टॉक है वो तीन परसेंट तेज था, थ्री एट्टी सिक्स पे ट्रेड कर रहा है ITC. तो आज मार्केट को ITC ने बचाया। क्या कोइंसिडेंस है कि मैं ITC में भुवनेश्वर में रह रहा हूँ आज, आ, क्योंकि एक बहुत ही अच्छे ट्रेडर है, उनकी आज शादी है, तो he invited me and uh, I didn't can't say no to him, so I am here staying and attending his marriage today. Reliance uh, coincidentally has gone up by two percent. I mean, uh, actually Reliance from a structural perspective no, ये काफ़ी वीक स्टॉक हो रखा है। uh, मुझे नहीं पता ये वीक क्यों हो रखा है। बिजनेस uh, वाइज तो मुझे हमेशा से रिलायंस पसंद था, it is part of my kids portfolio. तो वो जो मदर स्टॉक्स है जिसमें मैं कांस्टेंट एस आई पी कर रहा हूँ, जिसमें नौकरी भी है बाय the way, जिसमें पैसे लग रहे हैं, बट ITC भी है जिसमें पैसे बन भी रहे। तो मदर स्टॉक जिसमें मैं पंद्रह से सोलह परसेंट सी ए जी आर एक्सपेक्ट करता हूँ over a period of twenty years, उसके अंदर में रिलायंस आता है। तो रिलायंस का जो इमीडिएट स्विंग हाई था इन दिनों का, it was around twenty three seventy और वो बंद हुआ है twenty three seventy eight. But it's a weak stock, सारे मूविंग एवरेजेस के नीचे ट्रेड कर रहा है। आर एस जो कि मार्केट का इंडिकेटर है कि मार्केट के वीज़ा वीज़ो कैसे कर रहा है, वो भी वीक है। तो आज इसने बचा दिया है। इनफैक्ट आज मुझे लग रहा है कि मार्केट को काफ़ी हद तक लार्ज कैप, कुछ कुछ लार्ज कैप को पकड़ के बचाया गया है। इसको ना कई बार बोलते हैं आ, कि इंडेक्स को मैनेज किया गया है। एक्चुअली कॉन्सेप्ट है बड़ा सिंपल सा कि जो बड़े बड़े हेवी स्टॉक्स है ना, उसमें से पाँच छः स्टॉक को अगर आप मैनेज कर लें और ज़्यादा पैसे नहीं चाहिए तो उसके लिए, और उसको अगर ऊपर पुश कर दें, स्पेशली जब ग्लोबल मार्केट्स में बहुत ज़्यादा कोई व्यू नहीं हो या ग्लोबल मार्केट्स में पॉजिटिविटी हो और अगर यहाँ पर उसका spillover effect आए पॉजिटिविटी की, तो आप टॉप फाइव टॉप टेन स्टॉक्स को ही मैनेज कर लें तो मार्केट मैनेज हो जाता है। तो जैसे टॉप स्टॉक्स इंडिया का है रिलायंस, जो मार्केट कैप वाइज है तकरीबन 16 लाख करोड़ या 16 लाख करोड़ का इसका मार्केट कैप है। tcs बारह लाख एटी टू थाउजेंड करोड़, ये भी ऑलमोस्ट पॉइंट फाइव परसेंट तेज था। hdfc bank 9 लाख करोड़, ये भी ऑलमोस्ट वन परसेंट तेज था। infosys छः लाख साठ हज़ार करोड़, ये भी तकरीबन वन पॉइंट सेवन परसेंट तेज था। और हिंदुस्तान लीवर छः लाख करोड़, वो फ्लैट था। icici bank छः लाख करोड़, वन पॉइंट सेवन परसेंट तेज था। hdfc पाँच लाख करोड़, पॉइंट सेवन परसेंट तेज था। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया चार lakh eighty two thousand crore, point six seven. और फिर itc चार लाख अस्सी हज़ार करोड़, वो थ्री पॉइंट थ्री परसेंट तेज था। तो मोटा मोटी आप देखो निफ्टी के जो टॉप स्टॉक्स है ना इंडिया के, वो सब थोड़ा पॉजिटिव बायस में बंद हुए, इसीलिए शायद निफ्टी को अच्छा मैनेज किया गया है। अगर आप बाकी इंडाइसेस को देखो ना निफ्टी को छोड़ के, which is basically mid cap and small cap, तो वो रेड बंद हुए। Nifty mid cap minus point three percent है, Nifty small cap minus four percent है। इसका मतलब किसी न किसी तरीके से लार्ज कैप को मैनेज किया गया है ताकि निफ्टी ऊपर में क्लोज हो। अब इससे बहुत ज़्यादा हमको रीडिंग नहीं करनी चाहिए, इट्स ओके, किया गया है तो किया गया है। अगर हमको सपोर्ट मिलता है, हमको फ़ायदा होता है उससे, तो हम फ़ायदा उठा लेंगे। अगर हमको नुकसान होता है तो हम ध्यान रखेंगे, हम अपना स्टॉप लॉस को सही रखेंगे। कुछ स्टॉक्स है वो बहुत ही गंदे लूजर्स थे, और जैसा कि मैंने कल के वीडियो में बताया था ना कि अब ऐसा हो गया है कि जो ओवर हाइप्ड स्टॉक्स है, अगर उनमें रिजल्ट थोड़ा सा भी किंतु परंतु आएगा तो मार्केट उनको पीट देगा। जैसे ऑल, ऑल कार्गो लॉजिस्टिक दस परसेंट डाउन था, ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक दस परसेंट डाउन था, सन फार्मा नौ परसेंट डाउन था, इंडिया बुल रियल एस्टेट सात परसेंट डाउन था, रतन इंडिया छः परसेंट डाउन था, अडानी तो छः, उसका तो छोड़ दीजिए, अडानी तो down, Adani power, total gas, transmission, Wilmar, green energy, ये कॉन्स्टेंटली ये सारे स्टॉक्स नीचे जा रहे हैं। इनफैक्ट अडानी के जो बाकी दो स्टॉक्स हैं, अडानी एंटरप्राइज और अडानी, जस्ट मिनट, प्लस में कौन सा बंद था मैं बताता हूँ, just give me a minute. Plus में है अडानी के स्टॉक्स में, हाँ, अडानी पोर्ट और अडानी एंटरप्राइज, ये दोनों स्टॉक प्लस है, बाकी सारे स्टॉक्स माइनस है। बेसिकली जो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव adani stocks है उनकी कांस्टेंट पिटाई पड़ रही है, और जो थोड़े बहुत भी रिजनेबल है या जिनका लगता है कि बिजनेस में कोई वैल्यू है, वो फिर भी एक लेवल के बाद में जाके अब खड़े हो गए, अदरवाइज उनकी भी पिटाई कॉन्स्टेंटली चली रही थी। कुछ इंटरेस्टिंग स्टॉक्स जो अपने you know fifty two week high zone पे आए, uh, जैसे सेरा सैनिटरी वेयर जो fifty two week high zone में आ गया, इनफैक्ट आज थोड़ा सा डाउन हो गया था, बट, uh, छः हज़ार के लेवल पे है, इट्स अ गुड स्टॉक। फिर फिनोलेक्स केबल है, A P L Apollo, C G power, Cummins India, capital goods sector और ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक्स के अंदर में एक decent fifty two week high zone पे अभी काम हो रहा है, तो it's a positive thing for them. एक स्टॉक है nykaa, उसका रिजल्ट बहुत ख़राब आया था कल। जैसा कि मैंने कहा कि जितने भी स्टार्टअप स्टॉक्स हैं, इन ये अगर गलत रिजल्ट प्रोड्यूस करेंगे तो इनको पिटाई तो बहुत पड़ने वाली है। तो the same thing has happened, all the startup stocks, the one which are not producing good results, इनकी पिटाई पड़ रही है। और uh, उसके अलावा अडानी का तो मैंने आपको बता ही दिया कि ये सब चल रहा है। तो ओवरऑल मार्केट जो है, देखिए एक चीज़ समझिए मार्केट में कि गिरना होता है ना मार्केट को तो बहुत ज़ोर से गिरता है, ऐसे नहीं करता है कि मार्केट खड़ा है वहाँ पे और उसके बाद में पिटाई पड़ जाती है। तो आई थिंक मार्केट के अंदर में it's not a bad idea, क्योंकि मार्केट अपना 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज सत्रह पाँच सौ पचास इसके ऊपर में अभी कन्विंसिंगली बंद है और अच्छा ही आज का मूवमेंट एक्चुअली अच्छा मूवमेंट है मार्केट में। मुझे नहीं लगता कि मार्केट हड़बड़ी में नीचे जाएगा, लग नहीं रहा है। तो I think stock specific actions ढूंढना चाहिए और बिल्ड करना चाहिए अपने पोजीशंस को, मोमेंटम पोजीशंस को, और स्टॉक्स में 10 15 20 परसेंट का मूव मिलने की संभावना है, बिकॉज जिस हिसाब से जो स्टॉक्स चले हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग स्टॉक्स है और इनमें हाई मोमेंटम के भी चांसेस है। आप सोच रहे होंगे मैं नीचे क्या देख रहा हूँ, एक्चुअली मैं अपने फ़ोन पे स्टॉकेज ही देख रहा हूँ और स्टॉकेज के अंदर मैं ट्रेंडिंग स्टॉक्स एक मेरा फेवरेट सेक्शन है, उसको देख के मैं एक्चुअली एक जज करता हूँ कि ओवरऑल किस तरह के स्टॉक्स में मूवमेंट हो रही है और मुझे अभी क्या करना चाहिए from a market perspective. Derivative positions वगैरह का डेटा आएगा, शाम को आएगा तो मैं उसको एनालाइज करूँगा। कल तक का डेटा तो है ही, तो डेफिनेटली एफ आई इसने शॉर्ट कर रखा है डेरिवेटिव्स में, तो बाकी डिटेल डेटा शाम तक आएगा तब मैं और एनालाइज करूँगा। बट ब्रॉडली मार्केट सत्रह नौ सौ उनतीस के ऊपर, सत्रह नौ सौ के ऊपर है तो अच्छी बात है। अठारह सौ अठारह के ऊपर जाएगा तो और अच्छी बात है। और जब तक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 200 के ऊपर मार्केट है तब तक स्टॉक्स में मोमेंटम प्ले करना चाहिए। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, अभी स्टॉक्स में मोमेंटम छोटी अवधि के लिए लीजिएगा, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव मत बाई कीजिएगा, बिकॉज तीस परसेंट पैंतीस परसेंट स्टॉक्स चलेंगे कि नहीं मुझे नहीं पता है। हाँ, दस पंद्रह परसेंट का मूवमेंट, तीन चार परसेंट का stop loss, that can be a good benchmark if at all you want to participate in stock. चलिए, thank you so much for watching this. I hope you are liking this. Daily कर रहा हूँ कुछ कुछ, इससे फ़ायदा क्या होता है कि आपसे रोज़ मिल पाता हूँ, बात कर पाता हूँ और मुझे भी मार्केट का अपना बात जो है वो बोलने का मौका मिल जाता है। तो ये मेरी टीम ने रिकमेंड किया था कि आप डेली बात कीजिए, तो इसलिए मैं करने लग गया। ऑल दो ट्रैवल कर रहा हूँ, but still I thought it will be a good idea to interact with you. Thank you, bye, मिलते हैं कल, बाय बाय।